नमस्कार दोस्तों राजेस अर्वधिक ट्रिफ्स चैनल पर आपका स्वागत है यह जो आप पौधा देख रहे हैं यह घास की तरह उपता है और जमीन से बिल्कुल चिपका हुआ होता है और इसकी जो टैनिया होती यह बिल्कुल बारीक होती धागे की तरह है और इसको हुआ है एसलिए उसकी यह देगे दूद निकलता है इसलिह इस पौधे को दूधी घास के नाम से जाना जाता है इंके पौधों में इस्वरी शक्ती आप और इनके प्रियोग से हम सवस्थ रह सकते हैं, ये उसदियां लोगों के भयानक कस्ट और भयानक रोगों को खत्म करने का दिब गुड़ रखती हैं, जरूरत है हमें इनके प्रियोग को जानने का और इनको पहचानने की, इसलिए इन पेल पौदों को आप ध्यान से और इनको पहँचान कीजिए ताकि भविस्ट में आप इनका प्रियोग कर सके और अपनी भयानक असाद रोगों को दूर कर सके एक यह भी बड़ी दूदी होती यह जो आप देख रहे हैं वह जो पहले देखा वह चोटी दूदी और यह जो पौदा आप देख रहे हैं यह ब इसका प्रियोग- पहँचान लेंगे और आप इसका प्रियोग करेंगे और यह बहुत निरापद और बहुत अच्छी आःस्यथति हैं हरे रंगी होते हैं और इस प्रकार से इसकी जड़ होती है here देख हैं बहुत लंबी जड़ नहीं हूती हैं और हरे कि बीच में इसके बीज होते हैं जो कि इनमें लाल आभा लिये होते हैं इनकी टैनी तोड़ने पर सफेद रंग का दूध निकलता है इस दूध में भी आउसदी गुण बारपूर होते हैं इस पूरे पौदे माउसदी गुण है तमाम भहनक असाध दोगों में यह फायदा क नटे रखेंगे मन को सांटिप अधैन करने वाला और रक्ट साप करता है यह यह बाहर चाहिब हुन नेय को भी खत्म करता है यह पेट के चाहे जितनी भाज समस्य उसमें यह करता है यह पेंच्छी लौसा अप्लाइटीज की लिए लिए आतिसार की समस्षा रणी सीरी आप not करेंगे आपको फाइदा मिलेगा यह इतनी अच्छी पेट की आउसदी है कि यह कफ और खासी में फाइदा करती यह सूजन दर्द में लाब प्रदान करने वाली आउसदी है यह याउन रोग की आचू का उसदी है जो भाई याउन रोग से पीडित हैं वह इस वीडियो को प आपको तो अपने दोस्तों को भी शेयर करें और जरूरत मन लोगों को शेयर करें और इसकी लाइक का बटन दबाना बिल्कूर न भोलें तो आईए आपको बताते हैं यह किस प्रखार से आप को लाब पहुंचाएगी पेंचिस की कितनी भेहनक परिसानी हो ये दूधी का पौदा पेंचिस में बहुत यह सरदार पेंचिस होने पर सरीर में अत्रदी कमजोरी आ जाती है बार बार खुनी दस्त आउं से बैक्ति परिसान हो जाता है पेचिस चाहे साधारों या खूनियों या आउं आ रहा हो किसी भी प्रकार की पेचिस की समस्या में आप 15-20 ग्राम की मात्रा में दूदी के पत्तों को तोड़कर उनको चबा कर खा लें आपको दिन में दो-तीन बार खाना है आप देखेंगे कि आपकी पेचिस की समस्या में आराम मिलने लगेगा और आपको दो-तीन दिन खाने से ही पेचिस पूरी तरह से ठीक हो जाएगी महिलाओं में होने वाली स्वेद प्रदर की समस्या में दूदी की जड़ अत्तधिक फाइदा करती है दूदी की जड़ लगबग 2-3 ग्राम की मात्रा में साब कर लें और पीस कर उसमें थोड़ी सी मिश्री मिला लें और उसको पीने से स्वोयत पादर की समस्या बहुत जल्दी ठीक हो जाती है। और दिन में दो बार यह प्रयोग कर सकते हैं। जिनको बच्चे नहीं होते हैं। तो यह बैज़बन की समस्या को भी ठीक करने में मदद करती हैं। और ये गर्वासय को सक्ति पदान करते हैं और गर्वासय की तमाम समस्चाओं को दूर करती है इस प्रकार से दूधी महिलाओं के लिए बहुत ही अच्छी है और बहुत ही फाइदेमंद है यदि पैर में कांटा लग गया हो और तदिक पीड़ा हो रही हो और कांटा किसी प् दूधी इस प्रयोग में भी बहुत ही असरदार है कि कील महा से ठीक करने के लिए दूधी के पौदे को तोड़ने पर जो दूध निकलता है उससे लगाए यह दूध एंटी बैक्टिरियल एंटी माइक्रोबिल परपरटी से भरपूर है और यह एंटी इंप्लामेटिक ग प्रकार चमकदार चेरा बनाता है और बिल्कुल गोरा चेरे को करता है इस प्रकार से यह महिलाओं या पुरूष कोई भी चाहे जिसके केल मुहसे हो या दाग धब्बे हो चेरे पर वो इसका प्रियोग कर रहे तो निश्चित रूप से उनका चेरा एकदम जमकता हुआ ग दूधी कितना ही जवजश्ट और सरीकुलों से भरपूर यह पौदा है अब आपको एक लास्ट इसका प्रियोग बताने जा रहा हूं जिन भाईयों का यौन दुरबलता है सारीरिक छीड़ता है यौन रोगों से ग्रसित है नसों की कमजोरी है ठकान है काम सक्ति में कमी है साथ में कमजोर पाचन तंत्र और लीवर वह आतों की किसी भी प्रकार की कमजोरी है सूजन है घाओं है दर्द में आप दूधी का यह प्रियोग कर सकते हैं यह बहुत ही निरापत है और इसका प्रियोग सबसे सरल है और फायदा बहुत ही जवज़श्ट है तो आपको दूधी के 100 ग्राम सूखे हुए पाउडर को और उसमें 100 ग्राम मिश्री मिलाकर सुबह साम उसका यह दिशेवन करते हैं तो उनकी यह सारी समझ्चा यह ठीक कर सकती है और पूरी तरह से वह ठीक हो जाएंगे उनको कि इस पौधे को आप ध्यान से देख लीजे और पहँचान लीजे इस प्रकार से इसकी पत्तियां होते हैं इस प्रकार से इसकी बीज होते हैं इसको आप समझ चुके होंगे और यह दूधी का पौधा है यह वादसात की दिनों में बहुतायत से मिलता है और तब आप इसको चाया में सुखा लें इसका पाउडर बना कर कभी भी आप इसका प्रियोग कर सकते हैं इसमें बराबर मात्रा में मिश्री मिला लें इसका एक प्रियोग बहुत ही ज्यादा फायदे मंद है यह संग्रहणी की समस्चा को भी ठीक करता है जो कि एक बहुत ही भ्यानक पेट का र पराम दिलाता है इस प्रकार से इस पौदेक के संब्ध मेरा यह वीडियो यहीं पर समाथ होता है आपको यह वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं मिलते किसी ने अगली वीडियो में थैंक्यू जाहिंद